आज हम दो बनाने वाले हैं 10 मिनिट में त्यार हो जाने वाला नास्ता तो चलिए बनाते हैं यह एक कटूरी सूजी है, ग्राम में 1.500 ग्राम है, इसे मिक्सजार में डाल देना है थोड़ा सा दरदरा पीस लेना है, एकदम पाउडर भी बनाने की जरूरत नहीं है अब यह एक बॉइल आलू है, बड़े साइस का, इसमें थोड़ा पाणी एड़ करेंगे और इसे भी आपको मिक्सजार में पीस लेना है, एकदम स्मूथ पीस ना है, इसे हम इसमें डाल देंगे थोड़ा थोड़ा पाणी डालेंगे, और ऐसा बैंटर तयार कर लेना है यह दिखेंगे, थोड़ा ठीक है यह, धक के 10 मीट के लिए रहेज़ देंगे 10 मिट के बाद हम स्वाद अनुसा नमक और एक इनू का पैकेट आपको डाल देना है थोड़ा सा पानी डालेंगे और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है यह दिखिए हो चुका है तवा गरम है इसके उपर ऑईल ब्रश करेंगे बैटर इसके उपर सेंटर में डाल देना है इसे डोसा बनाने के जरूद नहीं है थोड़ा यह मोटा ही रहेगा तो जगा पे थोड़ा सा फैला लीजेगा फिर इसे हम ढख देंगे मीडियम फ्लेम पे डेर से दो मिनट पकाएंगे बढ़ यह जो उपर की सत्य है वो थोगी ड्राय हो जाने चीए इसके उपर थोड़ा ओईल डालेंगे और फिर इसे फिलिप कर लेंगे फिर से देर से दो मिनट पकाना है त्यार है हमारा जटपट सा नास्ता